हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय सामाजिक अध्ययन सारांशित मूल्यांकन का क्वेश्चन पेपर कि किस तरह का हमारा क्वेश्चन पेपर आया था और कैसे हमको उनके आंसर्स लिखने होंगे। कक्षा चार के बच्चों मैं यहाँ बात कर रही हूँ। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, प्रश्न पहला है, निम्नलिखित प्रश्नों के तीन विकल्पों में से एक सही विकल्प चुनकर लिखिए। भारत में कितने राज्य हैं? तो बच्चों, आप सभी को पता है भारत में 28 राज्य हैं। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो बच्चों, भारत में नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत के उत्तर में स्थित राज्य कौन सा है? बच्चों, भारत के उत्तर में स्थित है हिमाचल प्रदेश। उत्तर है बच्चों हमारी ये दिशा, ठीक है। भारत के दक्षिण में बच्चों, दक्षिण है हमारी ये दिशा, कौन सा राज्य स्थित है? तो बच्चों यहाँ है केरल। भारत के पश्चिम में कौन सा आ, सागर स्थित है? तो बच्चों भारत के पश्चिम में अरब सागर स्थित है, ठीक है। अगला है बच्चों प्रश्न दो, निम्नलिखित सही वाक्यों के सामने सही और गलत वाक्यों के सामने गलत का निशान लगाइए। हमारे देश का नाम भारत है। बच्चों ये बिल्कुल सही है, हमारे देश का नाम भारत है। मानचित्र में ऊपर की ओर पूर्व दिशा को दर्शाया जाता है, तो बच्चों ये हमारी उत्तर दिशा होती है, पूर्व नहीं होती, तो ये होगा हमारा गलत। पूर्व होती है बच्चों हमारी ये दिशा, ठीक है। ये होती है हमारी पश्चिम और ये होती है हमारी दक्षिण दिशा, ठीक है। भारत के दक्षिण में प्रशांत महासागर है, तो बच्चों ये भी हमारा गलत है। गंगा भारत देश की पवित्र नदी है, बिल्कुल सही। उत्तरी मैदानों के पश्चिम में थार मरुस्थल है, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न तीन है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दिल्ली के पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो बच्चों दिल्ली के पड़ोसी राज्य हैं हरियाणा और उत्तर प्रदेश, ठीक है बच्चों। अगला है, केरल में अधिकतर कौन सी भाषा बोली जाती है? तो बच्चों केरल में अधिकतर मलयालम बोली जाती है। बंगाल की खाड़ी से सटे किसी एक राज्य का नाम बताइए। तो बच्चों बंगाल से सटा कौन सा एक राज्य है? तो यह है पश्चिम बंगाल। अरब सागर से सटे किसी एक राज्य का नाम बताइए। तो बच्चों अरब सागर से कौन सा राज्य सटा है? गुजरात। मानचित्र क्यों बनाए जाते हैं? तो बच्चों मानचित्र क्यों बनाए जाते हैं? बच्चों जो छोटे छोटे क्षेत्र होते हैं उनको विस्तार से दिखाए जाने के लिए मानचित्र को बनाए जाते हैं। तो यहाँ लिखेंगे छोटे से क्षेत्र को विस्तार से दिखाए जाने के लिए मानचित्र बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न चार, राजस्थान में लोगों का जीवन बहुत चुनौतीपूर्ण है। नीचे दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और राजस्थान के लोगों की कुछ मुख्य समस्याओं के बारे में लिखिए। तो बच्चों देखिए, यहाँ आप सभी देखते होंगे कि राजस्थान के जो लोग हैं उन्हें बच्चों गर्मियों में लू का सामना करना पड़ता है। ठीक है, बहुत गर्म लू यहाँ चलती है, हवाएँ चलती है। और बच्चों महिलाओं को पानी पीने के लिए काफ़ी मेहनत, पीने के पानी के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। बच्चों उन्हें सिर पर एक साथ कई सारे घड़े रख कर और बहुत दूर तक जाकर और पानी लाना पड़ता है। बहुत सी समस्याएँ ऐसी हैं जिनका इन्हें सामना करना पड़ता है। तो हम सभी अपना उत्तर यहाँ लिखेंगे। महिलाओं को पीने का पानी लाने के लिए लाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। सिर पर एक साथ कई घड़े रखकर उन्हें अपने घरेलू कार्यों के लिए दूर दूर से पानी लाना पड़ता है। ठीक है बच्चों, दूसरा यहाँ लिखेंगे, गर्मियों में उन्हें लू का सामना करना पड़ता है। ठीक है बच्चों, अगला है बच्चों वर्णनात्मक प्रश्न, प्रायद्वीपीय किसे कहते हैं? बच्चों वह स्थान जो तीन ओर से जल या समुद्र से घिरा घिरा हुआ होता है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे वह स्थान जो तीन ओर से जल या समुद्र से घिरा हो उसे प्रायद्वीप कहते हैं। अगला है बच्चों प्रश्न छः, पंजाब कई चीज़ों के लिए जाना जाता है, यहाँ की कुछ प्रसिद्ध चीज़ों के नाम लिखिए। तो बच्चों शहर, शहर कौन सा है प्रसिद्ध? अमृतसर। खान पान, तो बच्चों खान पान में क्या प्रसिद्ध है? दूध, घी, मक्खन, लस्सी और पनीर। नदियाँ बच्चों वहाँ की नदियाँ कौन कौन सी है? झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलुज। त्योहार बच्चों त्योहार कौन कौन से हैं? लोहड़ी, बैसाखी और गुरु पर्व। और नृत्य बच्चों, नृत्य है भांगड़ा और गिद्दा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बच्चों आप सभी को अपना प्रश्न पत्र हल करना होगा। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।